हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Asan Life में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हमारे चेहरे पर अगर दाग धब्बे, मुहासे और चेचक के दाग धब्बे होते हैं तो हम इनसे कैसे घरेलू टिप्स द्वारा ही हम इनसे छुटकारा पा सकते हैं। और हमारी वीडियो में आज हम कुछ टिप्स बताएंगे घरेलू, जिनसे आप इनसे छुटकारा पा सकते हैं। नंबर एक पर दोस्तों, आप मुहासों के दाग धब्बे दूर करने के लिए चावल के दरदरे आटे में मसूर की दाल का आटा तथा हल्दी को कच्चे पपीते के रस में पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाएं और सूखने पर चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। आपके दाग धब्बे कुछ दिनों में ही चले जाएंगे। आप इस तरह से पैक तैयार करके अपने स्किन पर लगा सकते हैं और आपकी स्किन एकदम से सुंदर ग्लोइंग करेगी। नंबर दो पर दोस्तों, आप अगर चेचक के दाग आपके चेहरे पर हो गए हैं तो उनको ठीक करने के लिए और हल्का करने के लिए अंडे की सफ़ेद सफ़ेदी में नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाकर इस मिश्रण को ब्रश की मदद से अपने चेहरे पर लगाएं। आप अंडे की जगह आप दही का प्रयोग भी कर सकते हैं और पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर लगा सकते हैं, आपके दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। नंबर तीन पर दोस्तों, आप पुदीने का भी उपयोग कर सकते हैं। चेहरे पर अगर फुंसियाँ हो गई हैं तो आप पुदीने का रस लगा सकते हैं, इससे भी फुंसियों से छुटकारा पाया जा सकता है। I hope दोस्तों आपको ये टिप्स अच्छे लगे होंगे। Thank you दोस्तों।